जो मीडिया में ये जो अफवाहें फैला रही है ना Veena Manvi की ऑफ कैमरा की टिकट करवाया है pawan singh ने और pawan singh से मिलने जा रही हूँ, हो सकता है वो मिलने जा भी रही हो, ठीक है, लेकिन pawan singh ने नहीं बुलाया है। pawan singh से अभी तक एक बार भी बात नहीं हुई है। लेकिन ये बस टीआरपी के लिए pawan singh को बदनाम करने की कोशिश, कभी अक्षरा सिंह को बदनाम करती है, कभी jyoti singh। अरे इनका मुद्दा इनके पास ही रहे तो अच्छा है, आप क्यों अपना नाक घुसा देती हैं? क्या मतलब है? बीच में Rupam को आना पड़ता है, Rupam नहीं आना चाहती, नहीं आना चाहती भाई, सच में नहीं आना चाहती। अरे उस पचास हजार फेंक ही देंगे तो क्या होगा? उसका इज्जत नीलाम करने के लिए पचास हजार चार लाख फेंको, अपने रास्ते से हट जाएगी। तुम्हारी औकात नहीं है कि Rupam के ऊपर तुम दस लाख भी फेंक लोगी ना तो Rupam बदनाम हो जाए, क्योंकि न-, बदनाम वही होता है जिसका नाम होता है, समझी? Rupam को बदनाम करके तो देखो, तुमको पानी पिला के रख देगी, वैसे भी पिलाई हुई है, हर बूंद पे तुम पानी पीती हो Rupam के नाम पे। ये, ये बात क्यों नहीं बता रही है कि jyoti singh उसको लताड़ी है, Veena Manvi को लताड़ लगाई है jyoti singh? बताइए कभी मेरे बारे में तुम बुरा स्टेटमेंट क्यों दे रही हो? बैड स्टेटमेंट देने का राइट आपको कौन, कौन दिया? pawan singh तीन करोड़ में सेटलमेंट हो जाएगा और, अ, jyoti singh मान जा, मान गई है तीन करोड़ में। जो कोर्ट नहीं मनवा पाया वो तुम मनवाओगी, यानी तुम मानती हो कि तुम फर्जी कोर्ट चला रही हो। फर्जी कोर्ट चलाने वाले को वकील अच्छे से धोते हैं और तुम्हें भी धोएंगे। जिस नोट को फर्जी तरीके से तुम कमाती हो उस नोट पे भी वकील है, पता कर लो, नहीं पता है तो। आज अगर लड़का गलत है ना तो लड़की भी कोई दूध की धुली नहीं है। बीइंग अ गर्ल मैं इस चीज़ को समझती हूँ। लोग मेरे पे उंगली उठाएंगे, उठाओ ना, कोई दिक्कत नहीं मेरे को, क्योंकि मैं सही हूँ। आप क्या करते, आप जाते अपनी वाइफ से मिलते, बात करते, क्या ही दिक्कत है यार। अगर सेक्सुअल डिजायर है तो वो क्या पूरी नहीं होगी? ओपन में बात कर रही हूँ, क्या हर लड़की के पास तो वही है। आ? अब वो आपकी पत्नी है, अगर आप रहते। अभी जो सनी लियोनी वाला जो खेल चल रहा है ये क्या है? एक बॉलीवुड स्टार, स्टार है वो सनी लियोनी, अगर वो भोजपुरी में आके काम करती है तो आपकी भोजपुरी की गरिमा बढ़ती है, मेरे को ऐसा लगता है, भले वो अपने भूतकाल में जिस, जो भी की हो।
क्या लगता है आपको कि घर बस जाएगा, Veena Manvi इसमें अहम रोल निभा पाएगी?
अपना ब-, घर बजा क्यों गुस्सा दिलाते हैं? कॉमेडी है, जस्ट लाइक एक कॉमेडी है Veena Manvi, घर बसा देंगे हम, उसका घर बसा देंगे, उसका घर बसा देंगे। अरे
नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं eknews24। इस वक्त की बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है pawan singh और jyoti singh के मैटर से। जी हां, वही स्टार जो पावर स्टार माने जाते हैं बिहार में, pawan singh और jyoti singh, उनकी धर्म पत्नी जो लगातार तीन सालों से उनसे अलग रह रही है, अब इसमें Veena Manvi का अहम रोल निकलकर सामने आ रहा है।
महिला विकास मंच की संस्थापक Veena Manvi जो है वो पवन स्टार से मिलने के लिए मुंबई के लिए रवाना हो गई है। अब इसमें कितनी सच्चाई है ये तो pawan singh जाने और Veena Manvi जाने। और इसी मुद्दे पर इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए अर्निका जी हैं, समाज सेवी हैं। मैम स्वागत है आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका और आपके तमाम दर्शक जो मुझे सुन रहे हैं और देख रहे हैं।
Veena Manvi, pawan singh का जो तीसरा घर यानी कि शादी जो टूटने के कगार पर आ गई है, उसे बचाने के लिए मुंबई के लिए रवाना हो गए हैं।
अपना घर बचा पाई है जो किसी और का घर बचा पाई बचा पाएगी? जो तीन साल से कानून नहीं बचा पा रहा है वो सो कॉल्ड समाज से भी Veena Manvi बचा पाएगी, राइट? जो ज्योति मौर्य और आलोक मौर्य के केस को नहीं बचा पाई, जो सिर्फ ढिंढोरा पीटी की हम सेटलमेंट कर लिए, कल उसका हियरिंग है, कल के डेट का, कल तेरह जनवरी है और कल हियरिंग है। और बताते चलो कि जो मीडिया में ये जो अफवाहें फैला रही है ना Veena Manvi की ऑफ कैमरा की टिकट करवाया है pawan singh ने और pawan singh से मिलने जा रही हूँ, हो सकता है वो मिलने जा भी रही हो, ठीक है, लेकिन pawan singh ने नहीं बुलाया है। pawan singh से अभी तक एक बार भी बात नहीं हुई है। इसका मैं पुख्ता मतलब पुख्ती करती हूँ, मैं उसको पुख्त करती हूँ, जो भी हिंदी उसका वर्ड है। pawan singh से, pawan singh को Veena Manvi से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि प-, Veena Manvi जो नाम है ना, ये बस किसी के केस को ख़राब करने का काम करती है, बस किसी का भी, वो कोई भी बड़ा, अब कोई बड़ा सेलिब्रिटी है, बस किसी भी हाल में बस फ़ोन उठाना है, हाँ भाई, हाँ बच्चा मेरे पास आ जाओ, that's it. ये इसका एक्टिंग है। Just because she is business man, not a social activist, not a social worker. ये कोई सोशल वर्कर नहीं है, ये कोई सोशल एक्टिविस्ट नहीं है, ये एक बिजनेस मैन, बिजनेस वुमेन है। मैं आपको बता देती हूँ, कभी इनके Facebook पे लिखाता है, मेरे पास सारा स्क्रीनशॉट है, कभी लिखती है पॉलिटिशियन, कभी सोशल वर्कर, कभी, uh, you know real estate business women. ना जाने इनका क्या क्या है, इनका व्यक्तिगत है, लेकिन जब किसी पे ट-, टिप्पणी करती है तो वो भी टिप-, टिप्पणी क्यों ना करे। On, on off camera, on camera बात करूं अगर, लॉ से हट के बात करूं, लेकिन डिफेमेटरी स्टेटमेंट भी देना इनका एक you know एक, अ, क्या कह सकते हैं पर्सनालिटी रहा है, जो कि जिसको हम लोग अगर ठेठ भाषा में कहें ना कि खुलेआम कानून को अंगूठा दिखाना Veena Manvi का काम है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि, अ, सात तारीख को इन्होंने तलवार दिखाकर, अ, जिप्सी पे बैठ के पूरा you know खुलेआम कोतवाली थाना के एसएचओ को, अ, दिखाया है कि आप लोग ऐसे काम करिएगा, अरे तुम नेता बनोगी, आप pawan singh क्या है तुमको पता है। इसी पे गुस्सा आ जाता है। कभी-कभी लगता है ना कि मैं जिस प्रोफेशन में हूँ उसके लिए ये सब चीज़ ठीक नहीं है, मत करो रूपम, इग्नोर यार। लेकिन पब्लिक डोमेन में गरीबों के साथ, पीड़ितों के साथ कितना अन्याय होता हुआ देखूं। लोग चिल्लाते हैं बेरोजगारी है, लोग चिल्लाते हैं यहाँ पे शिक्षा नहीं है, शिक्षा कैसे मिलेगी आपको?
लेकिन Veena Manvi जी हैं, पहले jyoti singh से भी तो मुलाकात कर चुके हैं।
ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं।
वो तो वो तो कहती है कि मुझसे jyoti singh से बात होता है,
वो कहती है कि प्रधानमंत्री मेरे पिताजी हैं, वो कहती है प्रधानमंत्री मेरे पिताजी हैं, बिहार मेरा है, मेरे बाप का है, तो मेरे बाप का है नहीं ना, बिल्कुल नहीं हुआ है, बिल्कुल नहीं हुआ है।
तो उनसे उनसे मुलाकात नहीं हुआ ना jyoti singh से न, न jyoti singh से फोन पे बात हुआ।
नहीं, jyoti singh से फ़ोन पे बात हुई है, उसका मैं बोल बोल तो रही हूँ, jyoti singh से बात हुई है, pawan singh से कोई बात नहीं हुई है। लेकिन ये बस टीआरपी के लिए pawan singh को बदनाम करने की कोशिश, कभी अक्षरा सिंह को बदनाम करती है, कभी jyoti singh। अरे इनका मुद्दा इनके पास ही रहे तो अच्छा है, आप क्यों अपना नाक घुसा देती हैं? क्या मतलब है? बीच में रूपम को आना पड़ता है, रूपम नहीं आना चाहती, नहीं आना चाहती भाई, सच में नहीं आना चाहती। कोई विरोधी नहीं है रूपम, तुम्हारा वो स्टेटस नहीं है कि रूपम तुम्हारी विरोधी हो जाए। मेरे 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 लिए प्लानिंग क्या किया जा रहा है, Veena Manvi करोड़ों रुपया कमाती है, आ, रूपम को क्या करना है, अरे उस पचास हज़ार फेंक ही देंगे तो क्या होगा, उसका इज्जत नीलाम करने के लिए पचास हज़ार चार लाख फेंको, अपने रास्ते से हट जाएगी। तुम्हारी औकात नहीं है कि रूपम के ऊपर तुम दस लाख भी फेंक लोगी ना तो रूपम बदनाम हो जाए, क्योंकि बदनाम वही होता है जिसका नाम होता है, समझी? तो तुम बदनामी कर लोगी कितना, रूपम को बदनाम करके तो देखो, तुमको पानी पिला के रख देगी, वैसे भी पिलाई हुई है, हर बूंद पे तुम पानी पीती हो रूपम के नाम पे, और रूपम का नाम ही चर्चा है। और pawan singh हो गए या फिर पावर स्टार जिनको कहते हैं, वाकई वो है पावन पावर स्टार। जैसे कि ये जो है कभी अक्षरा सिंह का सिंह का चरित्र चित्रण करती है, कभी jyoti singh का चरित्र चित्रण करती है, कभी pawan singh का चित्र, चरित्र चित्रण करती है। उनका आपस का मैटर है, वो क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं उस पर मेरा और आपका बोलने का कोई राइट नहीं है। हाँ, भले अब वो पब्लिक डोमेन का मुद्दा आ गया है, ठीक है, हम उस पर बात करेंगे, लेकिन एक बात करने का तरीका होता है। अब क्या किसी को कैरेक्टरलेस बोल देंगे? कैरेक्टरलेस?
किसे किसे कह रहे हैं?
अरे pawan singh को कभी बोलती है, कभी jyoti singh को बोलती है, कभी अक्षरा सिंह को बोलती है। देखिए मुद्दा एक अलग अलग, उसके व्यक्तिगत जीवन में लड़ाई हुआ, क्या हुआ, उस पर कैरेक्टरलेस का धब्बा हम कैसे लगा दें किसी पे भी? क्यों लगाए? क्या मेरा ये राइट है? अगर आपको कैरेक्टरलेस साबित करना है, जाइए कोर्ट में केस कीजिए।
तो उसी कैरेक्टरलेस इंसान से मिलने के लिए मुंबई रवाना हो गई।
अब सोचिए, ये ये गई होगी अपने काम से, बस इसका टीआरपी का इसको फोबिया है, फोबिया है, और तुमको टीआरपी का फोबिया है तो लो और बटोरो, ऐसे ही रूपम तुम्हारा धोते रहेगी।
लेकिन लेकिन वो तो कह रहे हैं ना कि हम घर बसाने का पहला हमारा प्राथमिकता होगा घर बसाने का, लेकिन jyoti singh रहने के लिए तैयार नहीं है pawan singh के साथ, Veena Manvi साफ तौर पे कह रही है।
एक बात बताइए, ये बात क्यों नहीं बता रही है कि jyoti singh उसको लताड़ी है, Veena Manvi को लताड़ लगाई है jyoti singh? बताइए कभी मेरे बारे में तुम बुरा स्टेटमेंट क्यों दे रही हो? बैड स्टेटमेंट देने का राइट आपको कौन कौन दिया?
मतलब jyoti singh ने Veena Manvi को लताड़ लगाई।
लताड़ा भी है, क्यों नहीं बताई? फोन कर रही है Veena Manvi, jyoti singh को नहीं उठा रही है, jyoti singh फोन नहीं उठा रही है, क्यों? वो फोन पहले की थी jyoti singh ही की थी। वाकई ये सच बात है कि पहले jyoti singh कॉल की थी। कॉल करने का रीजन था jyoti singh के ऊपर गलत गलत टिप्पणियां की जा रही थी, उसको रोकने के लिए कॉल किया गया था। तो उस पर ये टीआरपी और ये कॉल आया है pawan singh का बस तीन करोड़ में, और ऐसे बोल रही एकदम कॉन्फिडेंट, देखिए अलग लेवल का कॉन्फिडेंट है, you know what confident like that कि तीन करोड़ में मैं सेटल कर रही हूँ और ऐसे। तो थोड़ा सा एक्टिंग मैं भी कर लेती हूँ, that's why. pawan singh तीन करोड़ में सेटलमेंट हो जाएगा और jyoti singh मान जा, मान गई है तीन करोड़ में। जो कोर्ट नहीं मनवा पाया वो तुम मनवाओगी, यानी तुम मानती हो कि तुम फर्जी कोर्ट चला रही हो, तुम मानती हो यानी कि तुम फर्जी कोर्ट चला रही हो। तो एक्सक्यूज मी, फर्जी कोर्ट चलाने वाले को वकील अच्छे से धोते हैं और तुम्हें भी धोएंगे। जिस नोट को फर्जी तरीके से तुम कमाती हो उस नोट पे भी वकील है, पता कर लो, नहीं पता है तो कानून का तो कब पता होगा नहीं, जाके पहले पढ़ो और देखो कि फाउंडर कौन है, हमारे नोट पे कौन है, सारा कुछ पता करो, उसके बाद किसी के बारे में टिप्पणियाँ करो। क्योंकि pawan singh जो भी है, इतना मुझे पता है कि वो इंसान दिल का साफ है। हाँ, कहते हैं ना कि इंसान में बहुत सारी खूबियाँ होती है, एक खराबी ज़रूर होता है। वो खराबी हो सकता है लड़कियों के मैटर में वो ख़राब हो, उसमें हो सकता है, क्योंकि तीन महीने में ही जो क्या नाम है उनका, क्या था, नीलम सिंह जो डेथ की थी, मैं उस पर बात कहूँगी, मैं जो बात है वो कहूँगी, ये नहीं कि अगर pawan singh से मेरी बात हुई या कुछ भी तो मैं बटरिंग, नो, मैं बस उस एंगल में ख़राब कहूँगी। लेकिन कहते हैं ना हर इंसान में कुछ अच्छा है तो ख, कुछ ख़राब है, या फिर बहुत ख़राब है तो बहुत अच्छा है। तो pawan singh बहुत अच्छे हैं तो लड़की के मैटर में हो सकता है कि बहुत ख़राब हो, वो वाला सिनेरियो है। तो उस पर जजमेंट देने का हम जज नहीं है ना, हम अगर कानून की पढ़ाई कर रहे हैं तो हम कानून की पढ़ाई कर रहे हैं, अगर वकील बनते हैं तो वकील हैं, हम जज को राय दे सकते हैं सर ऐसा ऐसा हुआ है, ऐसा ऐसा आप दे सकते हैं।
मतलब आप मानते हैं, आपके दिल में जो धड़कन है वो मानता है कि pawan singh खराब इंसान है लड़कियों के मैटर पर?
कहीं ना कहीं है, क्योंकि तीन महीने पे, तीन महीने में नीलिमा मौत हो जाती है, तलाक, फिर आपका jyoti singh से ये अफेयर, फिर आपका जो akshra singh उतने डंके की चोट पे जो प्रणाम करने वाला बात जो बताई है, वो ऐसे कैसे बोल सकती है?
नीलम सिंह की मौत, उससे पहले एक तलाक,
ये सारी चीज़ें हैं। बाकी मैं उनका चरित्र चित्रण, या फिर देखिए ये भी हो सकता है कि उनको बदनाम भी करने की कोशिश की गई हो, हो सकता है कि नीलम सिंह को ये पसंद ना हो, क्योंकि भोजपुरी इंडस्ट्री क्या है कि चिपक के फ़ोटो खिंचवाना, चिपक के you know कितनी तरी गंदे तरीके से उसमें डांस करते हैं आप लोग, सब लोग देखे हैं, किसी में गंदे तरीके से, किसी में अच्छे तरीके से, किसी में तो ऑन कैमरा परफॉर्मेंस करने के लिए साथ में मतलब ऊपर लेट जाना होता है लड़की के, होता है ना जो बात है। तो हो सकता है ये सारी चीज़ें नीलम सिंह को नहीं पसंद होगी क्योंकि वो घरेलू लड़की थी, तो उसको नहीं पसंद होगा और इनका करियर यही था, हो सकता है इसलिए सुसाइड की हो, बहुत सारी बातें हैं।
ज्योति ज्योति jyoti singh भी तो घरेलू लड़की है और यही कारण है कि pawan singh जिस तरीके से jyoti singh पर लगातार दबाव बनाते रहे कि आ, जो akshra singh है वो बड़ी बहन है तुम्हारी, मेरा उनके साथ अफेयर है, पैर छुओ, ये सब तो pawan singh की ओर से बोला गया था ना।
तो यहाँ पे गलत है, ये, ये गलत है। देखिए अगर ये बोला गया, अगर बोला गया है तो मैं पुष्टि नहीं कर रही हूँ। अब pawan singh से बात करेंगे क्या है नहीं है, अगर वो चाहेंगे इस मुद्दे पे बात करना, क्योंकि मैं उनकी एडवोकेट नहीं हूँ, मेरे सीनियर भी उसके एडवोकेट नहीं है, मैं लीगल इंटर्न भी नहीं हूँ उनके केस में। अगर लीगल इंटर्न रहती तो मुझे पता होता, लेकिन इतनी बारीकी से मुझे नहीं पता है, तो इसमें स्टेटमेंट देना, कोई टिप्पणी करना मेरा राइट नहीं है, है कि नहीं। इसी तरीके से अगर आज मैं Veena Manvi के बारे में बोल रही हूँ या किसी के भी बारे में बोल रही हूँ, तो उनका राइट नहीं है किसी के बारे में गलत टिप्पणियाँ करना, ठीक है। मैं रहूँ या कोई भी रहे, कोई भी पुरुष, आज के डेट में क्या है, 2024 आ चुका है, ट्वेंटी फोर्थ सेंचुरी में हम जी रहे हैं। पता है क्या, मैं आपकी जनता को बोलूँगी, आज अगर लड़का गलत है ना तो लड़की भी कोई दूध की धुली नहीं है। बीइंग अ गर्ल मैं इस चीज़ को समझती हूँ। लोग मेरे पे उंगली उठाएंगे, उठाओ ना, कोई दिक्कत नहीं मेरे को, क्योंकि मैं सही हूँ। जिस दिन मेरे बारे में आपको कंप्लेन आएगा कि Rupam ऐसी ऐसी है, तब आप बोलना।
Veena Manvi का कहना है कि वो जो jyoti singh है pawan singh के साथ रहना नहीं चाहती है और जो ये मैटर लटक रहा है, जो कोर्ट में डिवोर्स का मैटर लटक रहा है, ये jyoti singh की वजह से लटक रहा है, क्योंकि jyoti singh अब घर का जो डिमांड की है बंगले के लिए वो pawan singh देने से इनकार कर रहे हैं।
देखिए एक बात को समझिए, जब jyoti singh शादी की ऑन that time और अभी का टाइम, दोनों jyoti singh के लिए बहुत बड़ी चीज़ थी, बहुत बड़ी बात थी। क्यों? jyoti singh नहीं जानती थी कि इतना बड़ा हैपनिंग उनके लाइफ में हो जाएगा, जैसा कि हम लोगों ने भी देखा। बीइंग अ गर्ल मैं नहीं चाहूँगी कि मेरा हस्बैंड किसी और के साथ अफेयर होगा, लेकिन अब के सिनेरियो में ठीक है, मान लीजिए अगर मैं अरेंज मैरिज करती हूँ या, या लव मैरिज करती हूँ, जो भी, मेरे पहले तुम्हारी कोई हो, अब के scenario I don't care about them, ठीक है, बट मेरे रहते तुम्हारी कोई नहीं रहनी चाहिए। ये सिचुएशन है, ये लड़का हो या लड़की हो, दोनों के लिए, अ, लागू होता है। तो ये चीज़ jyoti singh के लिए भी होगी ना। आ, तो आपके लिए pawan singh ये बहुत अच्छा होता है, ये छीछी लेदर करने से अच्छा। आप क्या करते, आप जाते अपनी वाइफ से मिलते, बात करते, क्या ही दिक्कत है यार। अगर सेक्सुअल डिजायर है तो वो क्या पूरी नहीं होगी? ओपन में बात कर रही हूँ, क्या हर लड़की के पास तो वही है। आ, अब वो आपकी पत्नी है, अगर आप रहते तो मुझे लगता है कि ये जो छीछी लेदर हो रहा है भोजपुरी में, और भोजपुरी के ये कोई ऐसे वैसे नहीं, जैसे बॉलीवुड में सलमान खान, भोजपुरी में पावर स्टार pawan singh, है ना, तो ऐसी बातें होती है। तो पता नहीं है क्या सच्चाई है, आप कहाँ पे गलत हो, क्योंकि, क्योंकि स्टेटमेंट इनका भी एक आया था, ये कभी बोलते किसी चीज़ पे नहीं, लेकिन अंत में इन्होंने भी बोला, एक कहीं पे इनका शो था उसमें बोला था इन्होंने जिस दिन ज़मीन हिल जाएगी।
मैं जिस दिन आऊँगा उस दिन जमीन हिल जाएगी।
यस, तो हो सकता है इनके पास कुछ वैसा होगा, कुछ इनके पास भी वैसी स्टेटमेंट होगी। यहाँ पे लेडीज़ क्या है ना कि वो तुरंत सारा बात मीडिया में आके बोल दी, अक्षरा सिंह हो या jyoti singh हो, या हो सकता है इनमें कुछ लूपहोल दिखा हो, ये भी तो हो सकता है।
अच्छा, अनु, अनुपमा यादव, अनुपमा यादव का कितना रोल आप मानते हैं? क्योंकि अनुपमा यादव इन दोनों pawan singh के काफ़ी चहेती मानी जा रही है। pawan singh के जन्मदिन पर उन्हें कहती है I love you too boss, मैं किसी से नहीं डरती, इसलिए मैं खुल के प्रपोज कर रही हूँ। pawan singh अनुपमा यादव के लिए गाना गाते हैं, भगवान तुम्हें बड़ी फुर्सत से बनाया होगा। ये गाना jyoti singh के लिए भी तो गा सकते थे।
देखिए देखिए एक, एक चीज़ समझिए, ये डिक्लेरेशन नहीं हुआ है कि ये उनको I love you जो बोला गया है वो उनको बॉयफ्रेंड बनाने के लिए या गर्लफ्रेंड बनाने के लिए बोला गया है। और ओपनली बोलना it means कि हो सकता है उन्होंने जलाने के लिए बोला है, या फिर अपने दोस्त को भी तो बोल सकते हैं ना,
तो जलाने के लिए किसे बोलेंगे?
उनके विरोधी को।
jyoti singh को?
नहीं नहीं, jyoti singh तो वाइफ है, अक्षरा सिंह को हो सकता है जलाने के लिए बोला गया होगा।
आखिर आखिरकार ये, ये, यही स, यही सब सुन के तो jyoti singh दूर हो गई।
वो तो पहले से दूर हुई है ना, वो पहले से दूर हुई है, लेकिन अब जो सिनेरियो जो हो रहा है उसमें हम यही बोलेंगे कि नहीं, हो सकता है अनुपमा यादव ने अपनी बातों को, अपने जज्बातों को रख दिया, तो उसमें मैं क्या बोलूँ, उसमें बस यही बोलूँगी कि वो उसने अपने जज्बातों को रखा, तो उसमें बुराई नहीं है कहीं से भी, मुझे नहीं लगता। और ये इंडस्ट्री है भाई, इंडस्ट्री में हर एक दूसरे इंसान की शादी दो, दो तीन चार ऐसे हो जाती है। कभी कभी तो इंडस्ट्री में, बॉलीवुड में देखो, बिना शादी के बच्चे लड़कियाँ माँ बन जाती है, you know, और उसको समाज एक्सेप्ट करता है, अरे ये तो इंडस्ट्री है, चलता है। वहाँ पे ये है परसेप्शन देखिए, अरे इंडस्ट्री है चलता है अभी, है ना। और अगर आम लड़कियाँ कर ले, अरे बाप रे ये क्या हो गया, लड़की तो कैरेक्टरलेस है, ये है, बहुत सारी बातें होने लगती है जो एज यूजुअल बात है। तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन हाँ, एक चीज़ मैं बोलूँगी, तमाम गलत होंगे pawan singh, ठीक है, मान लिया लड़की के मैटर में एक कोना मैंने बताया, हर जगह वो सही है। अभी जो सनी लियोनी वाला जो खेल चल रहा है ये क्या है? एक बॉलीवुड स्टार, स्टार है वो सनी लियोनी, अगर वो भोजपुरी में आके काम करती है तो आपकी भोजपुरी की गरिमा बढ़ती है, मेरे को ऐसा लगता है। भले वो अपने भूतकाल में जिस, जो भी की हो, भूतकाल में जो भी की हो, ठीक है, जब आप अश्लीलता परोसते हो गाने में तो वो कौन सा अच्छा चीज़ है? इसमें तो अश्लीलता नहीं परोसा गया, ऊपर से पूरा इंडिया जाना कि सनी लियोनी अभी यहाँ पे काम की, जिससे भोजपुरी के लोग, लोगों को भोजपुरी जो नहीं जानता है, most of the people Bhojpuri समझते नहीं है तो भोजपुरी सुनते नहीं है, लेकिन जब इसमें सनी लियोनी आई, हो सकता है ये लोग बिहार को जानेंगे, लोग जो नहीं जानते हैं। Most of the you know ऐसे बहुत सारे साइड कॉर्नर है जो मैं पढ़ती हूँ, बिहार के बारे में जानते बहुत लोग हैं, लेकिन बिहार के बारे में नहीं जानते भी बहुत लोग हैं। भोजपुरी है, ये सारा कल्चर बहुत लोग अभी नहीं जानते हैं बिहार के बारे में।
आपका कहना है कि सनी लियोनी बिहार में आके भोजपुरी के लिए काम की, बहुत अच्छी बात है। मैं आपसे एक क्वेश्चन करता हूँ, मैं मेरा छोटा भाई है, कोई सॉन्ग सुन रहा है pawan singh का, वही सॉन्ग सुन रहा है जो सनी लियोनी के साथ गाए हैं, हाँ, जिस पे डांस हुआ है। अगर मैं उससे पूछ दूँ, क्योंकि बहुत सारे फादर भाई होते हैं अपने बच्चों से पूछ देते हैं क्या देख रहे हो, क्या सुन रहे हो, तो क्या बोलेगा कि मैं सनी लियोनी को देख रहा हूँ, प्रभाव क्या पड़ेगा?
सनी लियोनी उसमें क्या कर रही है, उसमें कर क्या रही है, वो वो गाना गा रही है, वो डांस कर रही है।
थिंकिंग, एक थिंकिंग तो मन में आता है ना कि वो किस क्षेत्र से आई हुई है।
तो हमारी थिंकिंग को बदलनी होगी ना। पहले क्या थिंकिंग, अभी मैंने बताया ना पहले के सिनेरियो, अब हम लोग ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जी रहे हैं जहाँ पे लड़कियाँ खुल के बोलती है, खुल के बात करती है, हर चीज़ बदल रहा है। उ, अगर उस लड़की को हमको क्या किसी को क्रिमिनल बनाना है? नहीं ना, किसी को जो दलदल में है उस दलदल से निकालना है। तो आज सनी सनी लियोनी उस दलदल से निकल चुकी है। उसने उसका, मुझे तो लगता है कि जो उसका विचार है ना उस पर अमल होना चाहिए। तीन तीन बच्चों को उसने अडॉप्ट करके रखा है, तीन बच्चों को उसने, कोई करेगा आज के डेट में? नहीं। एक बच्चा को अडॉप्ट करती, तीन तीन बच्चों को उसने एक परिवार दिया, दिया ना, एक परिवार दिया, माँ दिया, बाप दिया, दिया ना। तो फिर ये क्यों भूल जाते हैं हम? सिर्फ ये हम याद रखते हैं साफ साफ बात है, क्या पॉर्न वीडियो बनाती थी, यही ना, यही बात है ना। ये क्यों हम नहीं याद रख रहे हैं कि वो उसने वो गलती जो की, वो अपना बच्चा जन्म नहीं दे रही है, ये क्यों भूल गए? उसका सजा इसको मिला, सनी लियोनी को मिला, ये कभी माँ ही नहीं बनी। क्यों नहीं बन रही है? कि मेरे बच्चे को लोग ऐसा ऐसा बोलेंगे, मेरा, मैं जिस बच्चे को जन्म दूंगी, है ना, ये बात सच्चाई। अब तीन बच्चे को उसने जन्म जन्म ना देकर उसने उसने एडप्ट किया, इसको क्यों भूल जाते हैं?
अच्छा, चलते चलते आपसे आखिरी सवाल रहेगा, Veena Manvi पर आते हैं। Veena Manvi मुंबई दौरे पर निकल चुकी है, पटना में वो इस वक्त नहीं है, छः बजे की फ़्लाइट से उड़ चुकी है, हो सकता है कि वो अभी मुंबई पहुंचने वाली भी हो। क्या लगता है आपको कि घर बस जाएगा, Veena Manvi इसमें अहम रोल निभा पाएगी?
अपना घर बजा क्यों गुस्सा दिलाते हैं? कॉमेडी है, जस्ट लाइक एक कॉमेडी है Veena Manvi, घर बसा देंगे हम, उसका घर बसा देंगे, उसका घर बसा देंगे। अरे ये बस टीआरपी का एक खेल है। उड़ेंगे, मुंबई पहुंचेंगे और भौकाल बना देंगे बिहार में कि हमारा जो हमारा जो टॉक है ना वो pawan singh से हुआ है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। कॉमेडी, जब Veena Manvi का नाम आता है तो आप कॉमेडी देखिए और मेरे इस कॉमेडी का मज़ा उठाइए, बाकी कुछ नहीं है। Veena Manvi बिहार की एक कॉमेडियन पर्सन बन बनते जा रही है धीरे धीरे। कुछ दिन का मेहमान है वो, जो बहुत जल्दी ऊंचाई पे चढ़ता है ना वो बहुत जल्दी गिरता है। मैं मैं क्या थी, कुछ थी नहीं। अभी भी मैं Veena Manvi को कहूँगी तुम्हारी वो को, कोई विरोधी नहीं हूँ, लेकिन जब तुम्हारे तुम्हारे लोगों ने मुझे गाली दिया, आ क्या बताऊँ, लोग कहेंगे नहीं, गाली दिया गया मेरे को।
उस समय।
हाँ, उसके गाली नहीं बनना है ऐसे लोगों, भैया नहीं बनना है भैया।
हाँ, जब उनके विरोधियों ने गाली दिया तो आप खुद स्टार बन गए।
गाली दिया उससे क्या पता चलता है पता है? ये महिलाएं बिहार के लिए संकट है। बिल्कुल ये बोलती है जहाँ की
मतलब Veena Manvi mahilavikasmanch Bihar के लिए ही संकट है, और वो तो बोल रहे हैं कि हम पूरे देश लेवल पे काम करेंगे।
बिल्कुल कुछ नहीं, जिस बिहार में दारू बंद है उनको दारू बंद करने वाले हमारे माननीय मुख्यमंत्री, अब तो वो दारू बहुत ज़्यादा बंद नहीं है, वो तो ऑन कैमरा सबको पता है कि भाई यहाँ दारू जाइए तुरंत मिल जाएगा, वहाँ बन जाएगा, मिल जाएगा, मिल तो जाता है नो डाउट। ये मैं बोलूँगी कि कहीं ना कहीं ये जो लॉ बना वो फेलुअर है, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ थोड़ा सा उसमें सक्सेसफुल हुए हैं हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी। लेकिन इनको बड़ी परेशानी है, पता है क्यों? बिहार में दारू नहीं पी पाती है, मुंबई गई होंगी दारू पीने के लिए।
Veena Manvi दारू पीने के लिए मुंबई चली गई,
इतना बड़ा बात बोले, अगर हिम्मत है तो करो मानहानि का केस,
मतलब Veena Manvi Bihar में दारू नहीं मिलता इसके लिए मुंबई चली गई दारू पीने के लिए।
और नहीं तो क्या।
अब pawan singh टिकट भी दे दिए कि आ जाओ।
टिकट वो नहीं दिए हैं भाई मेरे, मैं बात बार बार बोल रही हूँ, वो बस टीआरपी का खेल है भैया मेरे, वो बस टीआरपी का खेल है। और टीआरपी का खेल है तो, तो मैं बोलती हूँ ये स्टूडियो मेरा है, जिस स्टूडियो में बैठी हूँ ये मेरा है, और ये च-, ये सोफ़ा मैंने लिया है, ये, आ, मेरे भाई हैं, कहेंगे तो आपको, आपको जो बताना है ठीक है। मतलब, आ, मेरे, मेरा प्राइवेट जेट है, कल मैं, मैं बी एम डब्ल्यू ख़रीदने जा रही हूँ और ख़रीद भी लूँगी कल ही, हाँ। और ये देखिए अभी, अभी कल ही मैं आईफोन 15 खर-, ख़रीद लूँगी, ठीक है। बस ये एक साल हुआ है इसका, एक डेढ़ साल, मैं कल ख़रीदने जा रही हूँ। इतना बड़ा बड़ा मैंने फेंक दिया, ठीक है। ये अच्छा मजाक था, यही मजाक वो Veena Manvi करती है। आप लोग क्यों Veena Manvi को इतना बड़ा मानते हैं, पहले हमको ये बताइए। वो, वो जो इतना अच्छा अच्छा,
महिलाओं, महिलाओं के हक के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं ना,
हम बहुत पीड़ित हैं Veena Manvi खुद से, हमको न्याय दिलवा दे, हमको न्याय दिलवा दे।
जाइए उनके यहाँ, न्याय लेना है आपको, न्याय लेना है तो आप ही को जाना होगा।
हम, हम क्यों जाएंगे? हम नहीं जाएंगे। हम गए थे तो और पीड़ित कर दी, अब हमको न्याय दिलवाए। हम बहुत पीड़ित हैं भैया, हमको न्याय दिलवा दीजिए Veena Manvi आप प्लीज़। <laughs> आपका ना मैं पूरा कॉमेडी बना दूंगी, ओपन बोल रही हूँ ऑन कैमरा। बिहार में चर्चित कॉमेडियन Veena Manvi से आप जानी जाएंगी, इंतजार कीजिए। Rupam को आप, अ, टारगेट कर रही थी ना, किसी को 20,000, किसी को 8,000, किसी को 15,000, मतलब Rupam इस लायक है कि आपको पैसा बांटना पड़ रहा है Rupam के लिए। वाह, ये मेरा, you know, मेरा तो स्टैंडर्ड बढ़ा दिया आपने कि मेरे लिए आपको पैसा बांटना पड़ रहा है। और Rupam मेरी <laughs> एजेंट है, ओ my God, Rupam कभी आपकी एजेंट नहीं बन सकती। और वो पत्रकार को भी बोलेंगे, जैसे आप लोग हैं, बुरा मत मानिएगा, मैं आपको नहीं बोल रही, कुछ ऐसे चाटुकार हैं, मैं उनको बोलूँगी कि समाज के लिए काम करो, ऐसे लोगों के लिए नहीं जो समाज को लूटती हैं। 2 रुपया तुम आज कमा लोगे, ठीक है, उससे कमा लो, कोई बात नहीं, लेकिन जो आंसू किसी का गिरता है उसकी बददुआ लेकर तुम कहाँ जाओगे, वो रुपया कभी नहीं पचेगा। ये गीता में भी लिखा हुआ है, गीता में लिखा हुआ है कि आप गलत कर्म करते हो तो आपको वो मिलता है वापस, आज नहीं तो कल। आज देखिए ना, रूपम भले पैसा नहीं कमाई बहुत ज़्यादा, सच में, और सच बताऊं मैंने इतना काउंसलिंग किया, कुछ नहीं पता है। मैं अभी पाँच साल से काम कर रही हूँ, मेरी मम्मी की कसम खा के कह रही हूँ, पाँच सौ रुपया कमाई हूँ मैं अभी तक, कमाई भी नहीं हूँ। वो एक गरीब, बहुत गरीब, उसने उसका जब मैंने मदद किया था ना, मैंने मदद का बहुत का किया, लेकिन वो महिला मुझे पाँच सौ रुपया दे दी कि मैडम आप रख लीजिए।
आप आशीर्वाद समझ के रखिए।
हाँ, और फिर वो जब मेरे सीनियर के पास गई तो आप भरोसा करोगे, लोग बोलते हैं वकील पैसा लूटने वाला होता है, ये वो, नहीं, मेरे सीनियर ने ना जाने मेरे कई, अ, मेरे क्लाइंट को उन्होंने, क्योंकि अभी मैं तो ऑथराइज नहीं हूँ ना, मैं सीनियर के लाइसेंस पे जो करती हूँ, तो उन्होंने दो हज़ार रुपये उसको दिया, उस पीड़िता को दिया जिसने मुझे फाइव हंड्रेड दिया था। ना जाने कितने लोगों का मेरे सर ने मेरे, मेरे, मे-, मेरे क्लाइंट की मदद की है। और इसीलिए शायद रूपम अपने सीनियर की डांट खा के भी चुप रहती है और उनको इत-, वो लोग इतना मानते हैं मेरे को।
लेकिन Veena Manvi पे बोलती है।
सिर्फ Veena Manvi पे क्यों, मैं पागल हूँ क्या? Veena Manvi के बारे में कल मैं बोलना बंद कर दूंगी अगर ये सही हो जाए तो। क्या दिक्कत है मुझे? कोई दिक्कत नहीं है, आप सही से काम करो ना, कोई दिक्कत नहीं है रूपम को, ठीक है, आप पैसा कमाओ लेकिन गलत द-, करके नहीं। एनजीओ का काम पैसा कमाना नहीं होता है, पहले ही मैंने बताया। मैंने बताया तो एक ला-, one lakh eighty seven thousand something NGO है पूरे इंडिया में। दस एनजीओ, टॉप टेन एनजीओ का नाम, नाम मेरे पास अभी करंट में है। सबसे लार्जेस्ट प्रथम, प्रथम, अ, अ, नाम का एक एनजीओ है लार्जेस्ट, जो कि आठवें नंबर पे है। उतने में भी इसका नहीं है। बिहार में रजिस्ट्रेशन है, सिर्फ बिहार का रजिस्ट्रेशन है। ढिंढोरा पूरे देश में पीट रही है, इंटरनेशनल में जाके, अ, बांट रही है सबको और बोलती है ये तो पूरा फ्रॉड कर रही है। जिस दिन केस में आएगी इसका सब बंद।
जी हाँ, तो आप jyoti singh और pawan singh के मैटर पर किस तरीके से Veena Manvi बिहार में ही नहीं बल्कि पूरे देश में एक अफवाह फैला रही है कि उसे pawan singh की ओर से बुलाया गया है और वो pawan singh से मिलने के लिए मुंबई के लिए रवाना हो गई है, बल्कि ऐसा कुछ भी नहीं है। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये हमारे बाजू में जो शख्स बैठे हुए हैं मोहतरमा, ये इनका कहना है। और ऐसे तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा eknews24 के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिएगा इजाज़त। धन्यवाद।